नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 67 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है Steady Current और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी कर लेंगे या बोल सकते हैं question on current and current density. जो इससे पिछला लेक्चर था ना, उसमें हमने current density के बारे में पढ़ा था, करंट के बारे में पढ़ा था, उससे रिलेटेड कुछ यहाँ पर लास्ट में क्वेश्चन भी कर लेंगे, ठीक है। लेकिन हमारा पहला एम क्या रहेगा आज हमारा यहाँ पर पढ़ना, that is what is steady current. Now पहला क्वेश्चन तो यही आना चाहिए कि मतलब इसकी हम बात ही क्यों कर रहे हैं, Steady Current की हम बात ही क्यों कर रहे हैं। एक्चुअल में ये मैंने आपको जब पहला लेक्चर हमने स्टार्ट किया था मैग्नेटोस्टैटिक का, वहाँ पर हमने, वहाँ पर हमने पढ़ लिया था। हमने क्या पढ़ा था कि what is magnetostatic. Magnetostatic is a study of steady current, ठीक है। जो Steady Current की जो स्टडी होती है वो कहाँ होती है, मैग्नेटोस्टेट में होती है, बोलते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटोस्टैटिक बोलते हैं। सेम वे में जैसे हमने पहले पढ़ा था, आज से कम से कम 60 या 65 लेक्चर पहले हमने पढ़ा था कि what is electrostatic. Electrostatic is a study of static charge. तो in same way study of steady current is known as magnetostatic. तो फटाफट ये लिख के चलते हैं। उससे पहले हिंट डालो क्या, Steady Current, और उसके नीचे लिखो इस तरीके से पॉइंट बना के। हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्या क्या पढ़ा था कि what is electrostatic. Electrostatic क्या होता है, electrostatic is study of static source charge. क्या होता है, static source charge, source charge. और अगर मैं बात करूं किसकी, मैग्नेटोस्टेट की बात करूं, मैग्नेटोस्टैटिक्स की बात करूं, then it will be, ये क्या हो जाएगा मेरे पास, study of, study of static current या फिर steady current, steady current, okay. जो Steady Current की जो स्टडी होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटोस्टैटिक बोलते हैं। Now next question is that कि what is steady current, क्या होती है बताओ। जैसे नाम से पता चल रहा है Steady Current, एक current which is not changing with time, ऐसी करंट जो टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही है उसी को हम क्या बोल देते हैं, Steady Current बोल देते हैं। Current, current which is not changing, changing with time, time is called, is called steady current. उसी को हम क्या बोलते हैं, Steady Current बोलते हैं। एंड सम बुक्स इसको ये भी लिखते हैं स्टेशनरी करंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टेशनरी स्टेशनरी current, ठीक है, कभी-कभी यही बोल देते हैं, okay, stationary current. And that is, इसका मतलब क्या हुआ, if current is I then it will be not a function of time, यानी ये टाइम का फंक्शन तो नहीं होगी। अगर मेरे को करंट दी है और वो टाइम का फंक्शन है, ठीक है, कोई करंट मेरे को ऐसी दे रखी है, कैसी, I is equal to I naught sine omega t, sine omega t, ये एक करंट दे रखी है, क्या ये करंट है Steady current है? No, why? Because it is depending upon time, ठीक है। इस टाइप की करंट आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, जब आपने किस किस की बात की होगी, अल्टरनेटिंग करंट की बात की होगी, तो अल्टरनेटिंग करंट में कुछ इस टाइप की करंट की इक्वेशन निकल के आती है कि I is equal to I naught sine omega t and this current is depending upon time t, so it mean it is not a steady current. तो स्टडी, Steady current कैसे होगी, जैसे I is equal to two ampere, ये क्या है, एक टाइप की Steady current है, है या नहीं है, ठीक है। किसी वायर में मैं अज्यूम करूं कि अगर ये वायर है मेरे पास इस तरीके से और इस वायर में कुछ करंट आई फ्लो कर रही है, कितनी फ्लो कर रही है, कितनी करंट फ्लो कर रही है, आई करंट फ्लो कर रही है, and that current I is constant with time, time के साथ क्या है, कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या है, ये जो मेरे पास करंट है ये कैसी करंट है, एक टाइप की Steady current है। ये तो क्या होगी, इसकी एक सामान्य डेफिनेशन होगी। अब थोड़ा सा अगर थोड़ा डीप में जाएं तो हम ये बोलते हैं कि जो मेरे पास देखो करंट एक्चुअल में क्या है, current is nothing but it is a rate of flow of charge है। क्या है, सिंपल सा, current is a rate of flow of charge. और जब चार्ज की बात करते हैं हम किसकी बात कर, कर रहे होते हैं एक्चुअल में, चार्ज density की बात कर रहे होते हैं। अगर मैं ये बोलूं कि इसकी जो चार्ज density कितनी है, लैम्डा है, जो चार्ज density कितनी है, लैम्डा है। अगर मैं ये बोल रहा हूं कि इसमें जो करंट है वो कांस्टेंट है, यानी rate of flow of charge क्या है, कांस्टेंट है, इसका मतलब मैं ये भी तो बोल सकता हूं जो मेरे पास चार्ज density है वो टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही है। या इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि charge density is not a explicit function of time, यानी जो चार्ज density है वो टाइम पर डायरेक्टली डिपेंड नहीं कर रही है, ऐसा बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं कि charge density for steady current, for steady current, क्या लिख रहा हूं, for steady current charge density, charge density is not depend upon, is not depends upon time, it not depend upon time directly, directly उस पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। इसको कभी-कभी हम और अच्छी भाषा में एक्सप्लिसिटली बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिटली, ठीक है। स्पेलिंग देख लेना, एक्सप्लिसिटली, सॉरी एक्सप्लिसिटली जो मेरे पास <laughs> चार्ज density है वो किस पर डिपेंड नहीं कर रही है, टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही है, यानी डायरेक्टली टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही है। इसका मतलब क्या हुआ, दैट इज, इसका मतलब जो मेरे पास partial rho over partial t, ये rho is charge density, then this will be equal to zero. कहने का मतलब क्या हुआ, दैट गिव्स अस कि rho is not a function of time t, किसका फंक्शन नहीं, नहीं है ये, टाइम का फंक्शन नहीं है। एंड here रो इज, जो रो है मेरे पास, ये रो क्या है मेरे पास, that is charge density, that is charge density. Okay, now अब यहां पर क्या है मेरे पास, partial rho over partial T is equal to कितना आ गया, जीरो आ गया। ये भी क्या है, this is the condition of, again this is condition of steady current. कभी कभी हो सकता है ऑप्शन में ये ऑप्शन दिया ही नहीं, कौन सा वाला, ये वाला ऑप्शन दिया ही नहीं, ओ सॉरी सॉरी ये गलत हो गया यार, ये क्या होगा यहाँ पर, नॉट होगा। ओके, ये ध्यान देना कि ये ऑप्शन दिया ही नो। आपसे पूछा जाए कि फॉलोइंग में से कौन सा ऑप्शन ये बता रहा है कि करंट कौन सी है, Steady current है, और ये ऑप्शन दिया ही नहीं है, और तीन कोई, अ, दो कोई और ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन कौन सा वाला है, ये वाला ऑप्शन है, तो आंसर कौन सा वाला सही होगा, ये वाला सही होगा। तो this is another condition for a steady current. ना अगर ये चीज है तो हमने कल एक चीज पढ़ी थी हमने, अगर जब आप ये चीज देखते हो ना तो वो याद आनी चाहिए किसकी, that is equation of continuity. तो from equation of continuity what we have, लिख के चलो, फ्रॉम ऐसे हैशटैग बनाओ, from equation of continuity we know what we know, we know कि divergence of J is equal to minus का del rho divided by del T, ठीक है। और किसको रिप्रेजेंट करता है ये, चार्ज कंजर्वेशन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, करता है नहीं करता है, करता है। देखो अब क्या बोल रहा है, for steady current, since we know, since we know for steady current, for steady current जो मेरे पास del rho by del T होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। अगर del rho by del T zero है, इसका मतलब it means, it means जो मेरे पास डाइवर्जेंस ऑफ जे हो जाएगा या current density हो जाएगा, this is also zero, ये भी कितना होगा हमारा, जीरो होगा। This is another condition for a steady current. और जब भी हम Steady current की बात करेंगे तो Steady current के लिए जो डाइवर्जेंस ऑफ जे होगा वो हमेशा कितना होगा, जीरो होगा। Again this is very very important condition of a steady current. समझ में आई बात? ओके, नाउ एक चीज और लिखो, एक कंडीशन और होती है कि accumulation of charge in the direction of flow of charge is not allowed. ठीक है, कहने का मतलब यह है कि अगर मेरे पास ये वायर है तो इस वायर में चार्ज इकट्ठा नहीं हो सकता, ठीक है, माना ऐसा नहीं हो सकता। पहले लिख के चलते हैं फिर समझते हैं कि कैसा नहीं हो सकता। एक्यूमुलेशन ऑफ चार्ज, एक्यूमुलेशन या इसको यही बोल सकते हैं piling up, piling up of charge, charge in the direction of, in the direction of flow of charge, charge is not allowed, is not allowed. ये चीज अलाउड नहीं है। अगर ऐसा होगा तो क्या होगा, देखो अगर मेरे पास ये वायर है, देखो इस वायर में यहाँ पर चार्ज density ये है, ठीक है, माना पॉजिटिव चार्ज फ्लो कर रहा है, यहाँ पर चार्ज क्या है, पास पास है, और जब थोड़ा सा आगे बढ़े ये चार्ज, यही चार्ज जब आगे बढ़े तो ये ऐसे हो गए, कैसे हो गए, यानी एक दूसरे से दूर हो गए, और थोड़ा सा जब और आगे बढ़े तो यहाँ पर क्या हो गई, चार्ज density बढ़ गई, फिर यहाँ पर और क्या हो गए, दूर हो गए। देखो अगर चार्ज density टाइम के साथ क्या हो रही है, चेंज हो रही है ना, ठीक है, अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि यहाँ पर जो चार्ज है वो पहले क्या हो रहा है, ऐसे चिपक जा रहा है या उससे पास पास आ रहा है, फिर थोड़ा आगे जाने के बाद फैल जा रहा है, फिर पास आ रहा है, फिर फैल रहा है, यानी यहाँ पर चार्ज density क्या हो रही है, टाइम के साथ चेंज हो रही है, विच इज नॉट अलाउड, जो कि अलाउड नहीं है फॉर स्टेडी करंट। इसका मतलब इसको भी ऐसे ही बोल सकते हैं कि piling up of charge in direction of flow of charge is not allowed, यानी इस तरीके से चार्ज ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, क्लियर हुई इतनी बात, ओके। नाउ अब देखो ये क्या हो गया, हमारा Steady current हो गया। देखो एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, इसे मिटाऊं मैं, ओके, इधर इसे मिटाते हैं, हिंट डालो क्या एग्जाम्पल्स। अगर मैं बात करूं कि एक कोई इलेक्ट्रॉन है, या बोलते हैं कोई एक चार्ज है, या फिर इलेक्ट्रॉन बोल दो, ठीक है, क्या बोल दो, एक इलेक्ट्रॉन है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल फर्स्ट देखो कि मेरे पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है यूं करके, और इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व कर रहा है, जिस सर्कुलर पाथ की रेडियस कितनी है, आर है। ठीक है, इस तरीके से कोई इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है जो इस तरीके से we velocity से क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है। The velocity of this electron is v, ये इलेक्ट्रॉन है हमारा और इसका मास कितना है, m है, और ये क्या कर रहा है, इसके चारों ओर यहाँ पे बोलते हैं इस सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व कर रहा है। अब ये चार्ज है, यानी चार्ज क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। क्या ये मूविंग चार्ज करंट प्रोड्यूस करेगा? आंसर है हाँ जी करेगा। तो नहीं, यानी यहाँ पर क्या होगी, करंट होगी। एक क्या करेगा, करंट कैरिंग लूप की तरह बिहेव कर सकता है। अब क्वेश्चन ये है, क्या ये Steady current है? क्वेश्चन क्या है, क्या यहां पर इस इलेक्ट्रॉन के द्वारा या फिर इस इलेक्ट्रॉन के मोशन के द्वारा जो करंट प्रोड्यूस हो रखी है, क्या वो एक Steady current है? आंसर है नहीं। क्यों नहीं? देखो यहां पर एक्चुअल में क्या हो रहा है, पाइलिंग अप ऑफ चार्ज हो रहा है। देखो अगर मैं ये बोलूं कि इसकी रेडियस कितनी है, आर है, और ये इलेक्ट्रॉन है, ये क्या कर रहा है, इसके चारों ओर घूम रहा है। अब देखो यहां पर चार्ज है, यहां पर चार्ज है, यानी यहां पर कुछ चार्ज density है, लेकिन जो रेस्ट ऑफ द पाथ है वहां पर चार्ज कितना है, जीरो है। लेकिन जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ा, माना यहां पर चला गया, अब यहां पर चार्ज है लेकिन यहां चार्ज नहीं है, यानी चार्ज, सॉरी यहां चार्ज नहीं है, अब यहां पर चार्ज है, यानी चार्ज density क्या होगी, टाइम के साथ चेंज हुई ना हुई? आंसर है हाँ जी हुई। चार्ज density क्या होगी, टाइम के साथ चेंज होगी। यहां पर दिख रहा है ना आपको, पहले यहां पर क्या था, चार्ज density यहां पर कुछ थी, यहां पर जीरो थी। जब इलेक्ट्रॉन यहां से यहां गया, यानी क्या हो गया, चार्ज density में चेंज हो गया, क्योंकि यहां जीरो हो गई, अब यहां पर कुछ हो गई, यानी चार्ज density इस पूरे पाथ के लिए टाइम के साथ क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अगर चार्ज density टाइम के साथ चेंज हो रही है, which is not allowed for a steady current, इसका मतलब इस इलेक्ट्रॉन के इस सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व करने से जो करंट प्रोड्यूस हो रखी है, that is not a steady current. जो यहां पर जो करंट आई है वो क्या है मेरे पास, नो Steady current. ओके, रीजन समझ में आया, नो Steady current. रीजन क्या है, due to piling up of charge. Okay, देखो एक और एग्जांपल देखो, एक बड़ा फेमस एग्जांपल है, हमने कहां पढ़ा था, एटॉमिक में पढ़ा था। जब भी हम एटॉमिक में क्या निकाल रहे होते हैं, किसकी बात कर रहे होते हैं, हाइड्रोजन एटम की बात कर रहे होते हैं, किसकी बात कर रहे होते हैं? हाइड्रोजन एटम की बात कर रहे होते हैं। हम बोलते हैं हाइड्रोजन एटम में प्रोटॉन के चारों ओर, क्योंकि हाइड्रोजन एटम में एक प्रोटॉन होता है और एक इलेक्ट्रॉन होता है। हाइड्रोजन एटम में प्रोटॉन के चारों ओर एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है और जो वो ऑर्बिट है वो ऑर्बिट किस तरह बिहेव कर रहा है? एक करंट कैरिंग लूप की तरह बिहेव कर रहा है। ऐसा बोलते नहीं बोलते? और हम बोलते हैं वो करंट कैरिंग लूप में जो करंट फ्लो कर रही है उसको हम कैसा अज्यूम करते हैं? As a steady current assume करते हैं। अब ये क्या बात हुई कि यहां पर तो ऐसा हो रहा है, वहां पर ऐसा क्यों बोलते हैं? देखो क्या बोलते हैं, in case of hydrogen atom, for hydrogen atom, अगर हम बात किसकी करें, हाइड्रोजन एटम की बात करें, तो हाइड्रोजन एटम में ये मेरे पास क्या है, फर्स्ट ऑर्बिट है, और यहाँ पर क्या है, प्रोटॉन होता है, और ये क्या है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है जो we velocity से इस तरीके से क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है। और हम बोलते हैं कि ये लूप किस तरह बिहेव कर रही है, एक करंट कैरिंग लूप की तरह बिहेव कर रहा है, and this current carrying loop, यानी इस करंट कैरिंग लूप में जो करंट फ्लो कर रही है that is steady current. Now ऐसा कैसे बोलते हैं? देखो इसका एक रीजन है। अगर मैं ये बोलूं, इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, आर है, and this radius R is about कितनी होती है बता सकते हो आप, लगभग टेन एंगस्ट्रॉम के बराबर होती है, ठीक है। कितनी होती है, approx ten angstrom, ten to the या फिर वन एंगस्ट्रॉम, ठीक है, अप्रॉक्स कितना होती है, वन एंगस्ट्रॉम के बराबर होती है। और जो इसकी वेलोसिटी होती है वो approx ten to the power six metre per second के अबाउट होती है। होती नहीं होती है? आंसर है होती है। देखो तो रीजन क्या है यहाँ पर, जो पाथ बना इसका, जो पाथ बना इसका, माना दिस पाथ लेंथ, इसका पाथ लेंथ माना पूरा सरकमफ्रेंस, हाँ circumference, that is equal to two pi r, that is equal to two pi r, it mean this S is approximately one angstrom, किसके बराबर है, वन एंगस्ट्रॉम के बराबर है, and which is very small, जो क्या है मेरे पास बहुत ही छोटा है। And this thing, this velocity is very large, very large या फिर वेरी हाई स्पीड है, ये है या नहीं है? आंसर है हाँ जी है। अब देखो बहुत हाई स्पीड से कोई एक इलेक्ट्रॉन बहुत छोटे से पाथ में रिवॉल्व कर रहा है, जैसे पंखा होता है ना, जब वो पंखा बहुत धीरे चल रहा होता है तब आपको वो पंखे दिख रहे होते हैं, जो तीन पंखे हैं ऊपर वो मतलब दिख रहे होते हैं, जब उसको एक की स्पीड में चलाते हो ना तो वो पंखे आपको दिख रहे होते हैं। लेकिन जैसे आप उन पंखे की स्पीड को पांच की स्पीड में ले जाते हो, यानी फुल स्पीड में करते हो रेगुलेटर को, तो वो पंखे क्या दिखते हैं, मतलब ऐसा दिखता है कि पंखे क्या हो गए, खड़े हो गए एक जगह पर, ऐसा लगता है नहीं लगता है? ऐसा लगता है कि वहां पर जो पंखों की डेंसिटी है वो पूरे डिस्क में क्या है, सेम है, यहाँ बोलते हैं डिस्क जैसी बन जाती है वहां पर, यानी जो डेंसिटी होती है पंखों की वो क्या रह जाती है, कांस्टेंट हो जाती है, या बोल सकते हैं हाँ यूनिफॉर्म हो जाती है। तो सेम केस यहाँ पर भी होगा, जैसे ही यह पाथ स्मॉल होगा और वेलोसिटी बहुत ज्यादा होगी तो यहां पर जो इलेक्ट्रॉन ऐसा हमें प्रतीत होगा, वैसे तो है नहीं, लेकिन ऐसा हमें प्रतीत होगा कि electron at a same time हर जगह है। ऐसा होता है नहीं होता है? ऐसा आप सोच सोच, सोच पा रहे हो नहीं सोच पा रहे हो? ऑब्वियसली बात है सोच पा रहे हो, बहुत सिंपल सी चीज है। ओके, अगर ये electron at a particular time हर जगह ऐसा है, ऐसा हमको आभास हो रहा है, इसका मतलब हर जगह चार्ज डेंसिटी क्या है, सेम है। अगर हर जगह चार्ज density same है तो इसका मतलब यहाँ पर जो फ्लो करने वाली करंट है वो कैसी है, Steady current है। लेकिन हाँ अगेन जो फ्लो करने वाली current Steady current है, but it is not a ideal steady current, it is approximate result. ये कैसा रिजल्ट है, एक अप्रोक्सीमेट रिजल्ट है। तो यहाँ पर जो करंट फ्लो करेगी वो कैसी होगी, होगी तो कैसी, Steady current होगी, लेकिन ये कैसी होगी मेरे पास, अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट, ठीक, कैसी होगी, अप्रोक्स, ठीक, क्लियर है बात, ओके। नाउ अगला एग्जांपल देखो, ये बात समझ में आ गई ना आपको, ठीक है, बहुत सिंपल था, ऐसा कुछ नहीं था इसमें। अब देखो अगला देखो, लेकिन आता है कभी कभी ये, ठीक है, आपको ये दे देगा, आप इससे कंफ्यूज हो सकते हो, ठीक। तो अगला देखो कि मेरे पास इस तरीके से क्या है, एक रिंग है, ठीक, यूं करके फिर यूं, and it is in X Y plane, this is X axis, this is Y axis and this is Z axis. इसमें क्या है, कुछ चार्ज इस तरीके से क्या है डिस्ट्रीब्यूटेड है इस रिंग में, यानी कि जो चार्ज density क्या है लैम्डा है, and assuming that this lambda equal to क्या है मेरे पास, कांस्टेंट है, जो लैम्डा है मेरा वो कांस्टेंट है, चार्ज density क्या है इसकी कांस्टेंट है, और वो क्या कर रहा है इस तरीके से ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। तो हमें क्या बताना है, ओमेगा क्या है कांस्टेंट है, तो हमें बताना है कि जो करंट है वो स्टेडी है या नहीं है, ठीक है। चार्ज density क्या है, कांस्टेंट है। देखो एक चीज हमने पढ़ी थी कि I equal to कितना होता है हमारे पास, that is lambda into omega cross R होता है। तो इस केस में तो कहां पर है, बाउंड्री में तो कैपिटल आर आ जाएगा, ठीक है। तो R is the radius of this path, तो I equal to कितना होता है, lambda into omega cross R होता है। Lambda is constant, omega is constant, R is constant, it mean this whole thing is constant, it mean this I is steady current. जो आई है वो कैसी करंट है, Steady current है, और जो चार्ज density है वो भी क्या है, हर जगह सेम है, पूरे पाथ में क्या है, सेम है। क्लियर हुई इतनी बात। अब देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर देखो कि मेरे पास जो ये रिंग मैंने ऐसे रखी थी, एक्स वाई प्लेन प्लेन में रखी थी, अब मैं इसे कहाँ रख दे रहा हूँ, वाई जेड प्लेन में रख दे रहा हूँ इस तरीके से, वाई जेड प्लेन में। Now our ring is in Y Z plane, ठीक है, something like this. Now this is X axis, this one is Y axis and this one is Z axis. इसको हटाई दो, ठीक है। Now this is X Y plane, और यहाँ पर क्या कर रहा है अभी ये रिंग ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से मूव कर रही है, और फिर चार्ज density है अगेन क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो अभी सिचुएशन कुछ ऐसी है जैसे आप करते थे ना कभी कभी बचपन में आप लोगों ने वो कड़ा पहना होता था और कड़े को आप ऐसे घुमाते थे, ऐसे कड़े घुमाते थे, तो कड़ा अभी जो ये रिंग है ऐसे ही घूम रही है, कड़े की तरह घूम रही है। अब यहाँ पर बताओ मेरे को, क्या यहाँ फ्लो करने वाली जो करंट होगी, चार्ज तो मूव कर रहा है, चार्ज मूव कर रहा है, इसका मतलब करंट फ्लो करेगी, करंट बनेगी वहां पर। तो जो फ्लो करने वाली करंट है क्या वो Steady current होगी, बताओ। तो current आई होगी, क्या वो Steady current होगी? आंसर है no, no steady current, no steady current. देखो क्यों, जब आप उस कड़े को ऐसे घुमाते हो, यहाँ पर तो कड़ा है नहीं, हाँ देखो ऐसे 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 देख सकते हो, इसको मान लो थोड़ी देर के लिए, इसको कड़ा मान लो, ठीक है, ये बीच में नहीं है, ऐसा जूम कर लो, खाली इसकी बाउंड्री मेरे पास है। तो इसको जब ऐसे घुमाओगे आप, इस तरीके से घुमाओगे, देखो ये पाथ ये है इसका, this is path, this is the path of motion of our charge. अब देखो क्या हर जगह हर पॉइंट पर जो चार्ज density है वो सेम है? आंसर है नहीं। जब चार्ज density, जब ये सरफेस यहाँ पर है तो चार्ज density यहाँ पर है, लेकिन जब सरफेस यहाँ पर है तो चार्ज density यहाँ है, यहाँ अगेन कितनी हो गई है, जीरो हो गई है। It mean our charge density is changing with time, time के साथ क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अगर चार्ज density टाइम के साथ चेंज हो रही है then it is no more steady current. तो ये क्या है, Steady current नहीं है। आप जब उसको घुमाते हो ना, कड़े को ऐसे घुमाते हो, तो आपको उसमें देखने को मिलता होगा कि कहीं कहीं पर जो density ऑफ मैटर, क्योंकि वहां पर तो मैटर होता है ना हमारे पास, density ऑफ मैटर कहीं कहीं पर ज़्यादा होती है और कहीं कहीं पर हमको वो गाढ़ा दिखाई देता है, कहीं कहीं पर हमको धुंधला दिखाई देता है। ऐसा होता नहीं होता है? आंसर है हाँ जी होता है। एक बार आप घुमा के देखना, ठीक है, अगर आपके हाथ में पहना है अभी, ठीक है, तो कड़ा पहना है या फिर कोई भी बैंड पहना है, प्लास्टिक वाला नहीं क्योंकि वो तो ऐसे रुकेगा ही नहीं, तो उसको ऐसे घुमाओगे तो आपको दिखेगा कि कहीं पर density ज़्यादा होगी, कहीं पर density कम होगी। तो सेम के चार्ज के लिए भी होगा, कहीं पर चार्ज की density कम होगी, कहीं पर ज़्यादा होगी, कहीं पर जीरो हो सकती है, कहीं पर कुछ भी हो सकती है, ठीक है। यानी charge density changing with time, it mean in this case the current flowing या फिर current generating in this motion is not a steady current, वो Steady current तो बिल्कुल नहीं है। अब देखो अगला देखो, एक और एग्जाम्पल देखो, कुछ तरह के है कि मेरे पास क्या है, एक स्फीयर है, अभी सॉलिड स्फीयर है, कैसा है, और इसमें चार्ज इस तरीके से भरा हुआ है। Okay, this is my solid sphere and this is x axis, this is y axis and this one is z axis and this is z axis. इस चार्ज density कितनी है, रो है, and this rho is constant, और ये रो क्या है मेरा कांस्टेंट है, और ये क्या कर रहा है इसमें एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से क्या कर रहा है, इस तरीके से रोटेट कर रहा है, and it is rotating with angular velocity omega and it is constant. तो अब बताओ अभी इस टाइम पर क्या होगा, देखो अगेन सेम चीज है कि रो कांस्टेंट है, ठीक है, तो इसको घुमाओगे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं because it three dimensional shape, और ओमेगा कांस्टेंट है, एंगुलर वेलोसिटी क्या है कांस्टेंट है, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो it mean our current is steady current. हमारी current क्या होगी यहाँ पर, I equal to steady current, कैसी हो जाएगी, Steady current हो जाएगी। ओके ना एक जो क्वेश्चन है बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कुछ तरीके से, देखो कि अगेन मेरे पास क्या है, एक सॉलिड स्फीयर है, this is x axis, this one is y axis and this one is z axis, और यहाँ क्या है चार्ज है, लेकिन अभी चार्ज क्या है वेरिएबल है। अभी चार्ज को इस तरीके से, या चार्ज density कुछ ऐसे है, कौन सा क्वेश्चन हो गया, छठा क्वेश्चन हो गया, तो रो इक्वल टू क्या है मेरे पास यहाँ पर के आर है, ठीक है, कैसे वेरी कर रहा है, आर के साथ प्रोपोर्शनलिटी वेरी कर रहा है, जैसे जैसे बाहर को जा रहा है, जैसे जैसे आर बढ़ रहा है, चार्ज density भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब बताओ इस केस में अगर मैं इसको एक एंगुलर कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से, एंगुलर वेलोसिटी is constant, ये सब जगह ऊपर कांस्टेंट है, ठीक है, अभी मैं इसको घुमाऊंगा तो क्या जो मेरा क्या बोल सकते हैं करंट है, क्या वो Steady current होगी? आंसर है हाँ जी होगी, because it the rho is variable. Rho क्या है, वेरिएबल है, but it is not a function of time. ये डायरेक्टली टाइम पर डिपेंड नहीं कर रहा है। देखो होगा क्या ना, अगर मैं यहां से किसी पॉइंट पर देखो, let us say this point is R, देखो इस पॉइंट पर, इस पॉइंट के अबाउट हमेशा जो चार्ज डेंसिटी रहेगी वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। ऐसा होगा नहीं होगा, समझ में आ रही बात? तो अगेन मैं अगर इस पॉइंट की बात करूं तो इस पॉइंट के अबाउट जो चार्ज डेंसिटी रहेगी वो हमेशा क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। समझ में आ रहा है? अब समझ में आ रही बात, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर या फिर उसके उस पॉइंट से होते हुए सरफेस में जो चार्ज डेंसिटी है वो क्या है, कांस्टेंट है हर टाइम इस पूरे वॉल्यूम में। लेकिन जैसे जब बाहर होता है तब चार्ज डेंसिटी चेंज हो रही है, लेकिन हर पॉइंट पर, यानी यहां पर, फिर यहां पर, या फिर इसके बाहर में कोई भी अगर एक इस तरीके से स्फीयर खींचूं यहाँ पर आर्बिट्री, तो उस पूरे स्फीयर में जो चार्ज डेंसिटी क्या है वो कांस्टेंट है। तो इसलिए यहाँ पर जो मेरे पास करंट होगी वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। ठीक है, that's why this current is constant, यानी सॉरी Steady current. कैसी करंट होगी ये, Steady current, steady current. Clear हुई बात? तो ये जो Steady current की जो हमारी कहानी थी वो क्या हो चुकी है, खत्म हो चुकी है। तो इसमें हमने बहुत सारे क्वेश्चन, छह क्वेश्चन कर लिए, और ये क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कभी-कभी GATE में या फिर JAM में इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बताओ यहाँ पर जो करंट फ्लो कर रही है वो कैसी करंट है, Steady current है या फिर नहीं है। क्लियर है बात? ओके ना, अब बात कर लेते हैं किसके थोड़ा बहुत क्वेश्चंस की, and question related to our क्या बोलते हैं उसको हम, आ, current densities. थोड़ा बहुत आपको बता दूं फॉर्मूले में, एक बार एक बार फॉर्मूला डिस्कस कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। मतलब क्वेश्चन देखेंगे, ग्रिफिथ से करेंगे एक आध क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन है और ग्रिफिथ के क्वेश्चन आपको पता ही है, JAM में GATE में सीधे सीधे आ जाते हैं कभी कभी तो, ठीक है। तो ये क्या है अगेन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखो हमने क्या पढ़ा था, current density के बारे में पढ़ा था। Current density, current density एक हमने पढ़ी थी surface current density that is K, and K equal to क्या था मेरे पास, सिग्मा इंटू वी था, and this is also equal to sigma into omega cross R था। और इसी के को हमने ऐसे भी लिखा था कि D I over D A perpendicular, ऐसा भी लिखा था। तो यहाँ से हमने I इक्वल टू डिफाइन किया था कैसे, दिस इज सॉरी ये क्या था, डी डब्ल्यू था। I इक्वल टू कैसे डिफाइन किया था, that is K into this is D W perpendicular, ऐसे कुछ डिफाइन किया था। और फिर अगर हम बात करते हैं किसी वॉल्यूम current density जे की, तो this will be equal to rho into V पड़ा था, and this is equal to rho into omega cross R in case of circular motion, and this is also equal to this is D I over D A perpendicular. और यहाँ से मेरे पास I इक्वल टू क्या निकल के आया था, this J into D A perpendicular निकल के आया था। आया था नहीं आया था? आंसर है हाँ जी आया था। ठीक है ना, किताब कहाँ की मेरी, ओके, देखो इसमें क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले एग्जांपल देखें इसका, एग्जांपल 5.4 ग्रिफिथ का एग्जांपल 5.4, बुक, बुक है तो निकालो, अगर नहीं है तो फिर सुनो। तो एग्जांपल 5.4 क्या बोल रहा है देखो, एक current I is uniformly distributed over a wire of circular cross section, of circular cross section with radius A, find the volume current density J. तो क्या करना है हमको, एक मेरे पास इस तरीके से वायर है यूं करके, ओके, सिलेंड्रिकल वायर है ना, हाँ, इसके रेडियस और I is uniformly distributed, जो आई है वो क्या है, कांस्टेंट है, यानी यूनिफॉर्मली क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक। तो यहाँ से माना करंट जा रही है यूँ करके, और इसके वॉल्यूम में जा रही है, ऑब्वियसली बात है। तो इस तरीके का केस है मेरे हमारे पास, और इसका रेडियस है यहाँ से यहाँ तक, that is a, ये रेडियस कितनी है, ए है। इसकी करंट कितनी है, इसमें I current है, कितनी करंट फ्लो कर रही है, I current यहाँ बाहर बना दो यूँ करके, कितनी करंट फ्लो कर रही है, I current flow कर रही है। माना इसके चार्ज density कितनी है, जे है, तो जे मुझे क्या करना है, फाइंड करना है। तो जे इक्वल टू क्या होता है, हमने कल ही डिस्कस किया है या फिर अभी डिस्कस किया हमने, जे इक्वल टू क्या होता है, आई ओवर ए परपेंडिकुलर होता है, डी ए परपेंडिकुलर होता है नहीं होता है, आंसर हाँ जी होता है। यहाँ पर डी आई आया क्योंकि वहाँ पर हमने small area sorry small volume लिया था, उसके लिए डी आई आ गया। यहाँ पूरे वॉल्यूम में कितनी आई है, तो क्या लिख दिया हमने, आई लिख दिया। Now this is D A perpendicular, ये क्या था मेरे पास, area perpendicular to the direction of flow of current and that is area of this circle. अगर मेरे पास वायर है तो वायर का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है, अगर ये, ये एरिया, इस एरिया की बात हो रही है, तो ये एरिया क्या है मेरे पास, that is circle. ये क्या सर्कल है, तो सर्कल का एरिया कितना होता है, आई अपॉन कितना आ जाएगा, this is pi R square, और यहाँ वेक्टर लगा दो तो ये कितना आ जाएगा, I over pi A square आ जाएगा, ठीक है। तो this is our answer, ये क्या निकल गया हमारा आंसर निकल गया, ठीक है, सही है। ओके, अगर मैग्नीट्यूड के टर्म में लिखोगे तो कितना आ जाएगा सिंपल मेरे पास, तो जे इक्वल टू आ गया मेरे पास I upon pi A square, that is in terms of magnitude. Okay, now इसी में, अ, बी क्वेश्चन, बी, अ, पार्ट बी है, क्या बोला, suppose the current density in wire is proportional to the distance from the axis. जो current density दे रखी है, इसी का पार्ट बी है, जो current density J equal to दे रखी है वो क्या दे रखी है, के एस दे रखी है। एस क्या है मेरे पास, डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर, ये क्या है मेरे पास, डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सेस भी बोल सकते हैं, डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सेस। ये क्या है, जो एस है मेरा वो क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सेस है, this is distance from the axis. तो फिर क्या बोला है उसने, एंड के इज कांस्टेंट, जो के है मेरा वो क्या है, कांस्टेंट है। Find the total current in the wire, जो करंट में जो, जो वायर में जो टोटल करंट है वो मुझे क्या करनी है, फाइंड करनी है। यानी I इक्वल टू क्या करना है हमें, फाइंड करना है। देखो I इक्वल टू फाइंड करने के लिए ये फॉर्मूला लगा कि जे दे रखा है मेरे को, जे दे रखा है तो ये फॉर्मूला लगा तो आंसर आ जाएगा, सिंपल सी बात है। देखो ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास I इक्वल टू कितना आ जाएगा, I इक्वल टू आ गया integration this is J into D A perpendicular आ जाएगा। तो जे इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरे पास, के एस हो जाएगा, तो पुट कर दो यहाँ पर के एस। अब देखो जो मेरे पास डी ए है, D A is the area which is perpendicular to the direction of flow of current. जो direction of flow of current के परपेंडिकुलर जो एरिया है उसी को हमने क्या बोला है, डी ए बोला है। यानी इस एरिया की बात हो रही है, किस एरिया की बात हो रही है, ये जो एरिया एलिमेंट है इसकी बात हो रही है, ठीक है। ये क्या है, डायरेक्शन ऑफ, माना ये जेड एक्सिस के अलोंग है, this is along Z cap axis, ठीक, this is not area vector, ठीक है। कभी कभी आप कंफ्यूज हो सकते हो, इसको एरिया वेक्टर बोल सकते हो, लेकिन ये एरिया वेक्टर नहीं है, ये क्या है, मेरा सिंपल एरिया है, and that area which is perpendicular to the Z axis, या बोल सकते हैं direction of flow of current. और वो कौन सा एरिया है, ये वाला एरिया है, और ये एरिया मतलब इस जेड कैप के perpendicular. And in cylindrical coordinate system the area या फिर area element perpendicular to the Z axis कितना होता है, यानी इसको बोलूं मैं डी ए परपेंडिकुलर बोलूं, then this will be equal to D L S, और डी एल कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और डी एल एस कितना होता है, डी एस होता है सिंपल, और डी एल फाइव कितना होता है, एस डी फाइव होता है। तो ये आ गया मेरे पास कितना, S D S D phi आ गया। तो यहाँ से मेरे पास जो डी ए परपेंडिकुलर निकल के आया वो क्या निकल के आया, S D S D phi, उठा के यहाँ पुट कर दो तो कितना हो जाएगा ये into this is S D S into D phi हो गया। ये तो के, के तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा और डबल इंटीग्रेशन हो जाएगा इधर में। ये क्या आ गया मेरे पास, एस स्क्वायर इंटू कितना आ जाएगा डी एस और इंटू कितना आ गया डी फाइव। देखो फाइव कहाँ से कहाँ होगा, अगर मैं फाइव की बात करूँ दैट इज जीरो से टू पाई, और अगर मैं एस की बात करूँ that is zero to A. Okay, देखो डी फाइव के तो फाइव हो जाएगा और कितना आ जाएगा ये टू पाई के आ जाएगा, फिर इधर टू पाई के integration that is zero to A and this is S square और इंटू कितना आ गया ये डी एस आ गया, S square into D S. तो यहाँ से मेरे पास current I is equal to that is two pi K S की पावर कितना हो जाएगा three divided by three, integration करोगे तो एस की power three divided by three and that is limit from zero to A, पहले अपर लिमिट फिर lower limit, lower limit put करने तो पुट करने पर तो जीरो हो जाएगा। तो ये आ गया मेरे पास कितना ए की पावर थ्री एंड डिवाइड में कितना आया थ्री आ गया, and that is our answer. तो इतनी करंट क्या करेगी इसमें फ्लो करेगी अगर इसे चार्ज डेंसिटी कितनी होगी के एस के बराबर होगी, सॉरी current density किसके बराबर होगी, के एस के बराबर होगी। क्लियर है इतनी बात आपको? ओके, नाउ अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में आया, ठीक है, आसान क्वेश्चन था, कोई ऐसे भारी भरकम क्वेश्चन नहीं था। देखो प्रॉब्लम नंबर फाइव पॉइंट सिक्स, प्रॉब्लम नंबर 5.6, ये मिटाऊं, प्रॉब्लम 5.6, ग्रिफिथ की प्रॉब्लम 5.6 देखो। ओके, पेज नंबर 223 में है। क्या बोल रहा है देखो, ए फोनोग्राफ रिकॉर्डर, मैं लिख नहीं रहा, मैं बोल रहा हूँ क्वेश्चन को। क्या है देखो, क्वेश्चन है, a phonograph recorder carries a uniform density of static electricity sigma. Static electricity का मतलब चार्ज density की बात कर रहा है, ठीक है, सिग्मा चार्ज density है उसकी। If it is rotate at angular velocity omega, what is the surface current density K at a distance R from the centre. देखो क्या है क्वेश्चन, कुछ तरह क्वेश्चन है कि मेरे पास क्या है, एक फोनोग्राफ रिकॉर्डर है। फोनोग्राफ रिकॉर्डर सुना है, जो ओ, पहले ज़माने जो मोहम्मद रफ़ी के गाने आते थे, ठीक है, या फिर किशोर कुमार जी के गाने आते थे, तो उनके गाने सुनने के लिए बड़ी सी कैसेट आती थी, उसके ऊपर इस तरीके से घूमता था ना वो, उसी को शायद हम क्या बोलते हैं, फोनोग्राफ बोलते हैं। सही बोल रहा हूँ मैं? वही होता है, नहीं होता है, जो भी होता है, मतलब उसमें करंट फ्लो करती है <laughs> यानी उसमें चार्ज होता है, ठीक है, ऐसा अज्यूम कर लो, that is phonograph. तो इस तरीके से क्या है, और वो सर्कुलर है, ठीक है, तो ये क्या है, मान लिया मेरा फोनोग्राफ है, और ये ऐसे मान लिया this is along Z axis and this is X axis, this is this is Y axis and this is Z axis, this is X Y Z, और ये क्या कर रहा है, एंगुलर वेलोसिटी से ओमेगा से मूव कर रहा है। उसकी जो चार्ज density है वो कितनी है, सिग्मा है, ऐसा इसने बोल रखा है। और हमें क्या करना है, जब ऐसे घूम रहा है तो ऑब्वियसली बात है इसमें तो चार्ज है, तो चार्ज भी घूम रहा है, because charge density दे रखी है तो चार्ज भी घूम रहा है, ठीक है। अगर चार्ज घूम रहा है तो हम बताना है कि सरफेस करंट कितनी होगी इसकी, या फिर सरफेस current density कितनी होगी। क्या निकालना है हमको, सिंपल जो सरफेस current density है वो कितनी है फाइंड करना है। तो कैसे निकालोगे बताओ। देखो हमने पढ़ा था जब भी चीज़ रोटेट करेगी तब मेरे यहाँ सर्कुलर मोशन होगा, तब जो मेरे पास current density के निकल के आएगा वो कितना हो जाएगा, that is sigma into omega cross R हो जाएगा, ऐसा बोला था हमने, आंसर है हाँ जी बोला था। तो सिंपल सी चीज़ है, ओमेगा रख दो, आर रख दो, आंसर आ जाएगा। हमें कहाँ पर निकालना है, यहाँ से आर डिस्टेंस पर निकालना है, यहाँ पर निकालना है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा देखो, तो that is K is equal to sigma into omega. Now what will be the direction of omega? देखो हमने क्लास इलेवंथ में पढ़ा था कि एंगुलर वेलोसिटी डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, हम राइट हैंड रूल से निकालते हैं। तो उसको ऐसे घूम रहा है तो ऐसे घुमाओ, और जिस डायरेक्शन में थंब डायरेक्टेड होगा उस डायरेक्शन, वो डायरेक्शन किसकी होगी मेरे पास, ओमेगा की होगी। तो that is in Z cap direction. तो ओमेगा किस डायरेक्शन में है मेरे पास, जेड कैप डायरेक्शन में है। और क्रॉस कितना आ गया, आर, और आर किस डायरेक्शन में है, ऑब्वियसली बात है आर कैप डायरेक्शन में है। तो ये तो कांस्टेंट है, ओमेगा आर कांस्टेंट, इनको बाहर ले लो, यानी एट एनी पर्टिकुलर टाइम है तो बाहर आ जाएगा ये, तो omega sorry sigma omega R, और ये कितना आ गया मेरे पास, Z cap cross R cap आ जाएगा ना। अब क्वेश्चन क्या है कि what will the value of Z cap cross R cap, R cap. देखो दोनों क्या है, डिफरेंट कोऑर्डिनेट सिस्टम में है। जो जेड कैप है वो क्या है, unit vector in Cartesian coordinate system है, और जो आर कैप है that is unit vector in spherical coordinate system. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, या तो जेड कैप को आर कैप के टर्म में लिखना पड़ेगा, या फिर बोलते हैं सिलेंडर, अ, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिखना पड़ेगा, या फिर आर कैप को किसमें लिखना पड़ेगा हमको, एक्स वाई जेड कैप के टर्म में लिखना पड़ेगा, ठीक है। और हमने कैसे लिखते हैं हमने पढ़ा हुआ है, सिंस वी नो, तो लिख के चलो यहाँ पर, सिंस वी नो कि कुछ ऐसा होता है ना, this is R cap theta cap phi cap, एक मैट्रिक्स पढ़ी थी हमने, तो this is equal to and यहाँ पर क्या आता है साइन थीटा, नहीं क्या आता है, हाँ sine theta cos phi, sine theta cos phi into sine theta sine phi, sine phi और इंटू कितना आता है कॉस थीटा। फिर इसके नीचे क्या आता है, इसके नीचे लिखते हैं हम क्या, जो फाई वाला है उसका डिफ्रेंशिएट करके और बाकी वैसे उतार देते हैं। तो कॉस का कितना हो जाएगा माइनस साइन, तो कितना आ जाएगा ये sine theta into sine phi. फिर कितना आता है जैसे साइन थीटा तो ऐसे रहा, इसका differentiation that is cos theta, फिर कॉस थीटा का differentiation with respect to phi कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके नाउ फिर क्या करते हैं, सिर्फ कौन से वाले लेते हैं, साइन कॉस वाले लेते हैं, नहीं सॉरी गलत कर दिया यार, differentiation with respect to theta होगा यहाँ पर, क्या होगा differentiation with respect to theta, तो कितना हो जाएगा ये दैट इज कॉस थीटा और दिस इज कॉस फाई, और ये कितना आ जाएगा देखो साइन, साइन का again cos theta and this is sine phi, और ये कितना हो जाएगा माइनस का साइन थीटा, ठीक है, ऐसे होगा। ओके ना फिर क्या करते हैं, फाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन। ओके फाई के रिस्पेक्ट में साइन क्या हो जाएगा माइनस का, कॉस का कितना हो जाएगा माइनस का साइन फाई, फिर कितना आ जाएगा साइन का कॉस फाई, और इसका कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ मल्टीप्लाई में क्या लिख देते हैं x cap y cap z cap, x cap y cap फिर जेड कैप। ओके ना अब हमें क्या चाहिए, देखो सही क्या रहेगा कि जेड कैप को r cap theta cap phi cap के टर्म में लिखो, तो इसको उल्टा कर दो। तो यहाँ से अगर मैं क्या निकालूं and x cap y cap z cap निकालूंगा, then this will be equal, यहाँ का ठीक उल्टा हो जाएगा ये, यानी रो के कॉलम में चेंज हो जाएगा, कॉलम का रो में चेंज हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये, this will be equal to sine theta cos phi, और यहाँ कितना आया कॉस थीटा कॉस फाई, और ये कितना आ गया माइनस का साइन फाई। फिर ये कितना आ जाएगा देखो, this is sine theta sine phi, फिर आया मेरे पास कितना कॉस थीटा साइन फाई, और फिर कितना आ गया ये कॉस थीटा कॉस फाई, कितना आया कॉस फाई, फिर ये वाला ऐसे आ जाएगा, तो that is cos theta minus का sine phi and this one is zero, और यहाँ कितना आ जाएगा R cap theta cap phi cap, R cap theta cap phi cap. मुझे क्या चाहिए, सिर्फ जेड वाला चाहिए, तो यहाँ से मेरे पास जेड कैप इक्वल टू कितना आ जाएगा, this is cos theta R cap, फिर माइनस का, सॉरी थीटा है ये फाई है, दैट इज थीटा, ठीक है, माइनस का साइन थीटा और इंटू कितना आ गया ये थीटा कैप, और जीरो हो जाएगा फाइव वाला, and this is our sine theta theta cap. Now this is our Z cap, ये क्या निकल गया, जेड कैप निकल गया, उठा के कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो, तो यहाँ से मेरे पास के इक्वल टू कितना आ गया, this is sigma omega R, Z cap जो कितना आ गया, that is cos theta R cap, फिर माइनस का sine theta theta cap bracket close, फिर क्रॉस कितना आ गया, this one is R cap. Okay, तो this is sigma omega R, देखो आर क्रॉस आर जीरो हो जाएगा और यहाँ कितना बचेगा, देखो दिस इज माइनस का साइन थीटा और इंटू कितना आ जाएगा, this is theta cap cross कितना आ जाएगा, आर कैप आ जाएगा। Now what is the value of theta cap cross R cap, तो अगर आप निकालना चाहोगे इधर से कैसे निकाल दोगे, this is R theta phi, ऐसे आर थीटा फाई ऐसे क्लॉकवाइज, और हमें निकालना क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है ना, और निकालना क्या है हमको, थीटा क्रॉस आर निकालो, theta sorry theta cross R यानी उल्टा निकालना तो माइनस फाइव आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये सिग्मा ओमेगा। अब देखो sine theta, sine theta, theta की बात करोगे दिस इज एंगल थीटा, तो कहाँ पर है ये थीटा इक्वल टू 90 पर है, यानी जेड इसके साथ एंगल उसको थीटा बोलते हैं, तो दैट इज साइन 90, तो कितना हो जाएगा ये माइनस का साइन 90 और ये this one equal to minus का फाइव, ये क्या निकल गया माइनस फाइव। साइन 90 कितना होता है, 1 होता है, तो this is sigma omega R और ये कितना आ गया फाइव कैप, यानी के सरफेस करंट कितना आ गया मेरे पास सिग्मा ओमेगा आर और कितना आया फाइव कैप आया, ठीक है। नाउ फाइव कैप क्या है, इसकी डायरेक्शन है, तो ऑब्वियसली बात है ऐसे घूम रहा है क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो मेरे पास डायरेक्शन ऑफ के भी जो होगी किस डायरेक्शन में होगी मेरे पास phi cap direction, current density भी किस डायरेक्शन में होगी, इसी डायरेक्शन में होगी, because it positive charge density. Clear है इतनी बात, तो this is our answer. Okay, now एक और क्वेश्चन देख लें इसमें, देखो इसी का पार्ट बी बोल रहे हैं, पार्ट बी है ए यूनिफॉर्मली, ठीक है, इसको आधा पार्ट में करूंगा और आधा पार्ट आप खुद करोगे, या फिर चलो पूरा ही कर देंगे। देखो इसका पार्ट बी लिखो, क्या बोला है, uniformly charge solid sphere, uniformly charge solid sphere of radius r and total charge q is centered at origin and spinning at a constant angular velocity omega about z axis. Find the current density J at point r comma theta comma phi within the sphere.
तो इस तरह का केस है कि मेरे पास क्या है, एक स्फीयर है यूँ करके, और इसी को चार्ज डेंसिटी दे रखी है हमको, ओके, वो कितनी है, रो है। This is X axis, this one is Y axis and this one is Z axis. Charge density क्या है इसकी, रो है, ओके, कोई इस तरीके से है। और ये पूरा क्या कर रहा है, स्पिन कर रहा है, किसके अबाउट, जेड एक्सिस के about, with angular velocity omega which is constant. और यहाँ से आर डिस्टेंस पर यानी आर वेक्टर पर मुझे क्या करना है, जो वॉल्यूम current density है जे क्या करना है मेरे को फाइंड करना है। अगेन सिंपल, जे का क्या होता है फॉर्मूला होता है हमारे पास, सिंस वी नो कि this J equal to, what is J equal to, rho into omega cross R. क्या होता है, rho into omega cross R के बराबर होता है, ठीक है। नाउ जे इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ से मेरे पास, again rho equal to omega किस डायरेक्शन में है, that is in Z cap direction, and cross R into कितना आ जाएगा, आर कैप। ओके, तो यहाँ से मेरे पास जे इक्वल टू, या मेरे पास कितना रो ओमेगा आर, और अंदर कितना बच गया जेड कैप क्रॉस कितना आ गया आर कैप आ गया, ठीक है। अगेन यहाँ पर जेड कैप इक्वल टू क्या रख दोगे आप, ये पुट कर दोगे तो कर दो पुट, क्या दिक्कत है इसमें। तो यहाँ से मेरे पास जे इक्वल टू कितना आ गया, सिग्मा ओमेगा आर, एंड क्या बचेगा देखो यहाँ पर ये आ जाएगा ये वाला, कौन सा वाला, सॉरी सिग्मा नहीं, रो ओमेगा आर, और फिर कितना आ जाएगा sine theta, rho omega R sine theta, और क्या आ जाएगा फाई कैप आ जाएगा। देखो यहाँ पर theta is not fix because theta is everywhere from zero to pi, zero से पाई के बीच में थीटा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। जो थीटा है वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है मेरा, this is zero to pi vary कर रहा है, ठीक है। तो जिस पॉइंट में निकालना होगा थीटा की वैल्यू दी होगी वहां पर क्या आ जाएगा हमारा current density आ जाएगा। उस थीटा की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो क्या निकल के आ जाएगी हमारी current density, यहाँ बोलते हैं वॉल्यूम current density जे निकल के आ जाएगी। और डायरेक्शन क्या होगी, फाई कैप डायरेक्शन, कहीं पर भी किसी भी पॉइंट पर ले लो जो डायरेक्शन होगी हमेशा की डायरेक्शन होगी वो फाई कैप डायरेक्शन में ही होगी। तो again that is result over, okay clear, ठीक है। देखो एक दो क्वेश्चन और है इसमें, खुद करोगे आप, मैं दे दूं बता दूं आपको। देखो इसका प्रॉब्लम नंबर 5.4, सॉरी वो तो फोर्स वाला है, प्रॉब्लम नंबर 5.5। देखो 5.5 की थोड़ा बहुत झलक हमने जो लेक्चर हमने किया था किस पर, current density पर, वहां पर कर लिया है। लेकिन इसका जो बी पार्ट है, ए पार्ट भी, दोनों पार्ट एक बार करके देखना खुद से। तो कौन सा वाला प्रॉब्लम 5.5 which is very very important, Griffith से है ये, देख लो, ठीक। अगर समझ में नहीं आए तो फिर क्या कर दो, मैसेज कर दो, ओके। तो आज के इस लेक्चर को यहीं पर एंड करते हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा यार, ठीक है। अ, मिलते हैं आपसे फिर, तो आओ करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आपने सीख लिए हैं तो और बच्चों को भी मतलब पहुंचाइए वहाँ तक, ताकि उनका भी क्या हो जाए, कुछ भला हो जाए, ठीक। और तो फिर आज के लिए बस इतना ही, और क्या बोलना है आपसे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। कल क्या पढ़ेंगे, बायो सावर्ट लॉ पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, और बहुत मज़ेदार होने वाला है। डिफरेंट केस पढ़ेंगे उसमें कि एक्चुअल में तो बायो सावर्ट लॉ होता है ना, जो काम इलेक्ट्रोस्टैटिक में कौन करता है, कूलम्ब्स लॉ करता है, वो यहाँ क्या करता है, बायो सावर्ट लॉ करता है। कैसे करता है हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते हैं आपसे एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।